क्या आपने कभी सोचा है कि कोई स्टार कैसे मरता है? एक स्टार के मरने की प्रक्रिया के कई अलग-अलग परिणाम हो सकते हैं। उनमें से कुछ हैं कि वह तारा BLACK HOLE बन जाएगा, या फिर एक NEBULA बन जाएगा, या फिर वह बन जाएगा एक SUPERNOVA। इस ब्रह्मांड में बहुत से अलग-अलग तारे exist करते हैं, जैसे कि red giants, blue giants, white dwarfs, yellow dwarfs, जैसे कि हमारा सूरज, और कुछ RED SUPER GIANTS। हर तारे की मृत्यु का अलग-अलग परिणाम होता है। तो चलिए जानते हैं कि एक SUPERNOVA क्या होता है। इस ब्रह्मांड में लगभग जो भी चीज़ exist करती है उसके अंदर hydrogen ATOM होता है। स्टार के अंदर भी hydrogen ATOMS होते हैं जो कि STAR FUEL के रूप में इस्तेमाल करते हैं। स्टार के अंदर मौजूद PRESSURE उन hydrogen ATOMS के ELECTRONS को हटा देता है और बस hydrogen ATOMS के NUCLEUS ही बच जाते हैं और दो या अधिक NUCLEUS fusion करके एक बहुत पावरफुल radiation radiate करते हैं और इस प्रक्रिया के अंदर हीलियम या फिर ऑक्सीजन बनते हैं। हम इस प्रक्रिया को physics में nuclear fission कहते हैं। तो nuclear fission से जो बहुत भारी मात्रा में radiation release होती है वह स्टार की GRAVITATIONAL FIELD के कारण न्यूट्रलाइज हो जाती है, जो कि अंदर की तरफ PRESSURE डालती है और radiation बाहर की तरफ, तो वो एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देते हैं। पर जब किसी स्टार का FUEL ख़त्म हो जाता है, यानी उसके अंदर मौजूद hydrogen ख़त्म हो जाता है, तब GRAVITATIONAL FIELD से सारा PRESSURE स्टार के अंदर आ जाता है और एक ही जगह पे उस स्टार का सारा मैटर कंसंट्रेट हो जाता है, जिससे कि कोर बहुत ज़्यादा अनबैलेंस हो जाती है और इसी के परिणाम स्वरूप एक मैसिव एक्सप्लोजन होता है जिसे हम SUPERNOVA कहते हैं।
बर्फी और दूध।
दूसरी तरह का SUPERNOVA जब बनता है जब एक WHITE DWARF किसी बड़े तारे के इर्द गिर्द घूमता है और इस प्रक्रिया के दौरान वह WHITE DWARF giant star से उसका मास एब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे कि उस WHITE DWARF का मास बहुत ज़्यादा हो जाता है, जिससे कि उसकी कोर अनबैलेंस्ड हो जाती है।
हम्म।
और इससे उसके अंदर एक एक्सप्लोजन होता है जो कि SUPERNOVA कहलाता है। तो अब WHITE DWARFS क्या होते हैं? तो WHITE DWARFS कुछ छोटे स्टार होते हैं जो कि तब बनते हैं जब एक बड़ा तारा आउट ऑफ फ्यूल हो जाता है और उसके कारण एक NEBULA बन जाता है और इसी के कारण उस तारे की आउटर लेयर्स हट जाती हैं और इस तारे की कोर ही बच जाती है जो कि बस एक प्लैनेट के साइज़ की होती है और उसी कोर को हम WHITE DWARF कहते हैं। तो यह थी वह प्रक्रिया जिससे SUPERNOVA बनते हैं। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी ऑल पे कर देना और हमें कमेंट्स में बताना कि आपको यह वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।